नमस्कार, क्रांती ओडिसा में आपका स्वागत है गीहूं के खेत में चिडियों की एक तोली मौच कर रही थी तब ही किसान आया और फसल को देख कर बोला, फसल तयार है फसल कातने के लिए मुझे अपने परोसियों की मदद लेनी पड़ेगी उधरन चिन्ह, यह कहकर वह परोसियों को बुलाने चला गया चिडिया ने अपनी मा को पुकारा मा, मा, चलो, हम किसी और खेत में जा कर चुगे मा ने इत्मी नान से कहा, अभी चिन्ता की कोई बात नहीं तुम सब मौ जोलाओ, उधरन चिन्ह, किसी परोसि के साथ ना आने पर किसान ने फसल को देख कर दूसरे दिन कहा भार में जाएं परोसि, मैं जा कर अपने रिष्टेदारों को बुला लाता हूँ वो अपने रिष्टेदारों को बुलाने गया कि नन्ही चिरिया फिर चिल्ला उथी, मा, मा अब तो यहां से ओर चलो, हमारी जान को खत्रा है, मा ने उसी इत्मीनान से जवाब दिया, अभी काफी वक्त है तुम आराम से दाना चुगो, तीसरे दिन किसान अकेला ही आया और बोला, रिष्टेदार भी भार में जाएं अब तो मुझे स्वयम ही कुछ हिंतजाम करना होगा, और मज़दूरों की तलाश में वल गाव की ओर चल पड़ा तब मा ने ननहे मुने बच्चों की ओर देख कर कहा, चलो बच्चों, अब हम किसी और किसान की खेट में चल कर देरा डालेंगे काम तभी बनता है जब आदमी अपनी ताकत पर भरोसा करता है